आज से UP में ट्राफिक के नियम बदले हैं तो दो पईया वाहन की बात करें तो दो पईया वाहन पर पीछे बैठने वाले को हलमेट लगाना बेहत ज़रूरी होगा पीछे बैठने वाला अगर हलमेट नहीं लगाता है तो उसे जुर्माना देना होगा तो दोपई या बाहन चलाने वाले के साथ पीछे बैटने वाले को हेलमेट लगाना जरूरी है तो कुछ नियम यहाँ पर जो बदलाफ देखने को भी लेंगे आज से यूपी में तरसल अगर आप बाइट में या स्कूटी में सफर करते हैं और अगर आपके पीछे कोई बैठा है और अगर वो हेलमेट नहीं लगाता है तो इसके लिए आपको मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा आपको अपनी जेब धीली करने पड़ेगी क्योंकि आप कही न कहीं ट्राफिक नियमों का उलंगन कर रहे हैं पीछे बैठने वाले को भी हेलमेट लगाना जरूरी होगा तो आज से यूपी में ट्राफिक नियम बदने हैं दोपई अब वाहन पर पीछे बैठने वाले को हेलमेट लगाना जरूरी बता गया है और पीछे बैठने वाला अगर हेलमेट नहीं लगाता है तो उसे जुर्माना भरना पड़ेगा तो ट्राफिक नियमो को लेकर योगी सरकार सक्त होती भी और ऐसे में दोपई अब वाहन पर वीचे बैठने वाले को अगर हेलमिट नहीं लगाता है तो जुर्माना देना होगा